अभी हमारी तयारी है गिफ्ट लेने की अभी हम लोग जा रहे हैं गिफ्ट लेने के लिए डाल को मिख्य में बारी करके ग्रेडर कर दिया है मैंने तो अब बना दे हैं इससे पक्सपार में कौन सबसे पहले सभी दगने होते हैं प्यार वहरो पर नाम मैं पूझा बंडारी आगे हो एक नए व्लोग के साथ उम्मीद करती हो आप सब लोग स्वस्त और मस्त होंगे तो करते हैं नए व्लोग की शुरुवात नए व्लोग की शुरुवात करे हो मैं मौर्णिंग टाइम से और बारिश सुबह तक बंद हो गी थी अभी फिर से आगी है बारिश पहले तो बारिश आना भूल दे थी अब जाना भूल गई है मैं दिखाते हूँ आपको आज का मौसम मैं पहुंच गई हूँ अपने किचन में अब करते हैं नास्ते की तैयारी और नास्ते में आज मैं बनाने वाली हूँ फिर से एक पहारी डिस जिसे मैं गाउ में बहुत सारा खाक्यार की हूँ तो उसके लिए मैंने यहाँ पे यह सुन्टा इसे बीगौने के लिए डाल दया था जब हम लोग गाउं गये थे तो उस टायम जिब हिने देर के थे यह वाली सुन्टे मैंने तो आज काले वाली सुन्टे देख रखी थे बर्शा सुजी के माईकय में यह बहुत सारे परक तो अब इसको थोड़ा सा हाथ से गिस करके इसके ये काले-काले चिलके उधर निकालने हैं पर ये ज्यादा ढंग से भीग नी रखे हैं तो इसको मैं पहले शिल्वाटे पे हल्क इसे दो-दो टुकड़े करूंगी ताकि इसके चिलके आशानी से निकल जाए तो अब इसको मैं दो लेती हूँ अच्छे से अगर ये हमने दो-दो टुकड़े की रहते हैं तो ऐसे करने पर इसके ये सारे चिलके निकल जाते पर अभी इसके ऐसे चिलके नहीं निकल रहे हैं तो इसको मैं पहले शिल्वाटे पे कर लेती हूँ इसके दो-दो टुकड़े ये वाला सिल्वटा फिसलता जैसा है इस पर अच्छे से दाल पिस्तिनी है गां वाला सिल्वटा होता तो ऐसे ही करने पर अग्दम बारी को जादा फिर भी कोई बात ने काम चलाएं ठीक है ये जिखे निकले रहे लिए टीक आएं पर निक्यृ तो इसे मैंने जाड़ा बारिक नहीं कर रहा है, बस इतना सा कर रहा है, तो ये इसके छीलके-छीलके अलग होगे हैं, और दाल-दाल अलग होगी हैं, तो इस पूरी दाल को मैं ऐसा ही ह sculpture ही करूंगी, फीर उसके बाद इसके छीलके उदर निकालूंगी हाद से ध होके, फिर इसको बारीक करके बाद में पिशूंगे सिल्वर टेपर थोड़ा बहुत पिशने के बाद कुछ ऐसा हो गया है यह ज्यादा बारीक नहीं करका बस दो दो टुकड़े कर रहे तो यह ऐसा हो गया है तो और इसके थोड़ा बहुत छिलके निकल गए है और यह भी कुछ रह रह रहे हैं पर जादा नहीं रह रहे हैं तो अब मैं इसको मिक्सी में करूंगी बारीक और इधर मैंने यह चावल भीगोने के लिए डाल रखे हैं सुन्टा तो मैंने कलडा डाल बिगोने के लिए लेकिन यह चावल मैंने सुबह डाले बिगोने के लिए चावल जल्दी भीग जाते हैं तो इसको भी इसके बाद मिक्सी में ग्रेंडर करना है मैं इसे कर लेती हूं मिक्सी में ग्रेंडर यह हो गया है पतोड़े का पेस्ट तयार दाल को मिक्सी में बार देखते हैं पतला हुर का है तो देखते हैं कैसा होता है दो आप गोगे हैं पटोड़े तैयार और ये गोरे वाले पटोड़े ना दीदी नदेर के हैं बिनो लोगने बनार के तेई आले पटोड़े तो उन्होंने साय दिये मूंग दाल के पटोड़े बनाओं और मेरे वाले पर्टोडे यह काले वाले दाल थी इसलिए यह यह वाले पर्टोडे काले हो रहे हैं और ये दुली हुई मुंöm के पर्टोडे शप्षेश्चे हैं एक दिन गिस पर am होंगी अब करते हैं हम लोग नास्ता अभी शाम के चार बज रहे हैं और अब सुबह से अब जाके मौसम साप हुआ है साप तो नहीं हुआ है पैदल तो साप नहीं हुए पर अभी दूप लगी है सुवा से मौसम देखके लग रहा था कि आज क्या दो दिन तक बारिश नहीं रुकने वाली है लेकिन अभी तो अंदर तक भी दू भीयार की है बाकी अभी हमारी तयारी है गिप्ट लेने की अभी हम लोग जा रहे हैं गिप्ट लेने के लिए किसी का बुलावा आया था तो कल कहीं जाना है तो उसी के लिए गिप्ट लेने जाना है तो अभी मैं और दी जाएंगे गिप्ट लेने और वहीं से देखेंगे रास्ते में अगर मंडी लगी होगी तो वहां से फ्रूट सोगिरा लेके भी आना है मंडी जाने से पहले हम लोग आगे हैं गिफ्ट की दुकान पर तो यहाँ पर हैं बहुत प्यारे प्यारे गिफ्ट ज्यादा तर हम लोग यहीं से लेते हैं सारे गिफ्ट तो देखते हैं हमें कौन शवला पसंद आता है अभी तो आरवी के लिए खाली सा निकाल रखाया है यह तो नहीं लेना है बाकी इधर देखते हैं कौन-कौन से गिफ्ट अच्छे लगते हैं किता बढ़ा होती है शिट्न गस है खट दो पर रेच पकसपाद में कौन अधिक अधिक वहाँ आधिक शाणी दो हमारा गिफ्ट तो हो गया है पैक और अभी यह वाला गिफ्ट हो रहा है दीदी का अजके इस ब्लाग को करती हूँ मैं यहीं पर एंड उम्मीद करती हूँ आप सबकु आजक का वलोग पशरण दाया होगा अगर वीडियो अच्छी लगी तो इडियो को लाइक करना करना चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सबस्क्राइब करना मिलती हूँ एक नेक्स ब्लोग क झाल शाम challenges, कट चाहल गया में आप्पार कर दो में आया स्थार बुर्षा गुस्पलीप स्थार जडिंवारी ठे एारोगारी तेडिया से आपके निक three in आट